नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हाल ही में इंग्लैंड के कॉर्नवल में एक जी सेवन की मीटिंग हुई थी और जी सेवन आप जानते हैं कि दुनिया का सबसे अमीर और सबसे ताकतवर देशों का ग्रुप है। इस मीटिंग में बहुत सारी बातें हुई जो मैंने आपको वीडियो के माध्यम से बताई भी थी, लेकिन एक ऐसा इवेंट हुआ इस मीटिंग में जो मैं भी खुद पर्सनली मिस कर गया और लगभग 90% लोग मिस कर गए। लेकिन आज पश्चिमी देशों में इसको लेकर बहुत ही गर्मा-गर्म बहस की जा रही है, ना सिर्फ मीडिया में बल्कि विशेषज्ञ भी इसको लेकर जबरदस्त तरीके से आर्टिकल लिख रहे हैं और साथ ही जितने भी यूरोपियन देश हैं, यहाँ के पॉलिटिशियन हैं, वो भी इसको लेकर काफ़ी डीपली डिस्कस कर रहे हैं। लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि इससे सबसे बड़ा फायदा अगर किसी को मिलेगा वो होगा भारत। और कहा तो ये भी जा रहा है कि इससे भारतीय अर्थव्यवस्था ना सिर्फ दो गुना बल्कि तीन गुना तक बड़ी हो सकती है। और इसका मतलब ये होगा कि जो भारतीय अर्थव्यवस्था आज की तारीख में लगभग तीन ट्रिलियन डॉलर के आसपास है, वो नौ ट्रिलियन से लेकर दस ट्रिलियन तक बड़ी आसानी से जा सकती है और भारत एक बहुत बड़ी आर्थिक महाशक्ति बन सकता है। लेकिन सबसे पहले जान लेते हैं हम कि आखिरकार जी सेवन की उस मीटिंग में हुआ क्या है। दरअसल इस मीटिंग में जब चीन को लेकर गंभीर डिस्कशन किया जा रहा था, तभी जो बाइडन ने एक बहुत ही काम की बात कही। उन्होंने कहा कि G seven took action to counter China's economic might, यानी कि अगर मैं हिंदी में बताऊं तो उन्होंने साफ-साफ कहा कि अगर आप चीन की बढ़ती हुई आर्थिक शक्ति को रोकना चाहते हैं तो अभी जी सेवन को बड़े एक्शन लेने होंगे। और सबसे अच्छी बात यह रही कि इस स्टेटमेंट पर एक देश इटली को छोड़कर बाकी के बाकी छह देश पूरी तरीके से सहमत थे। इटली तो वैसे भी फर्क नहीं पड़ता, बहुत ही छोटी इकोनॉमी बन चुका है, कोई बड़ा इन्फ्लुएंस नहीं है और ऊपर से चीन का पपेट है, तो ऐसे में इटली का तो कोई रेलेवेंस ही नहीं है। लेकिन जो बाकी के छह देश हैं बहुत ताकतवर हैं और चीन की अर्थव्यवस्था को बड़ी आसानी से गिरा भी सकते हैं। ऐसे में इनकी जो सहमति है वो बहुत अहम है। अगर आप बाकी जो छह देश हैं इनकी अगर टोटल इकोनॉमी जोड़ ले तो ये 40 ट्रिलियन के आसपास जाकर बैठती है और चीन कहाँ है? करीबन 11 से लेकर 12 ट्रिलियन। तो ऐसे में ये बड़ी आसानी से चीन को काउंटर कर सकते हैं। लेकिन बहस अब ये जारी है कि जी कैसे काउंटर करेगा जी सेवन चाइना के बढ़ती हुई इकोनॉमिक माइट को। तो इसके लिए दो तरीके हैं। पहला तरीका तो है चीन पर धीरे धीरे यानी आने वाले तीन चार सालों में अलग अलग मुद्दे को लेकर उस पर प्रतिबंध लगाया जाए। जैसे कि एक बहाना तो यह है जी सेवन के पास कि जी आप उइगर के ऊपर बहुत ज़्यादा अत्याचार कर रहे हो, इस पर सैंक्शन लग सकता है। दूसरा, हांगकांग के मुद्दे को लेकर सैंक्शन लग सकता है। तीसरा, कोरोना को लेकर सैंक्शन लग सकता है। और चीन तो लिटरली हर छः महीने में एक नया बहाना तैयार कर सकता है कि उस पर सैंक्शन लगाया जाए। तो ये एक बड़ा बढ़िया तरीका हो सकता है और इसके तहत चीन के अलग-अलग समय पर अलग-अलग जो इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशंस हैं उन्हें निशाना बनाया जा सकता है और चीन की इकोनॉमी को क्रम्बल कराया जा सकता है, वो घुटनों पर आ सकती है।
दूसरा तरीका है कि चीन में जो पश्चिमी देशों की कंपनियाँ हैं, वो मैन्युफैक्चरिंग करती है, उन्हें वहाँ से हटाया जाए, धीरे धीरे वहाँ से उन्हें निकाला जाए। और इन दोनों ही जो तरीके हैं, इन पर लगभग सभी देश सहमत हैं, लेकिन बस डिफरेंस वहाँ आ रहा है। अमेरिका चाहता है कि सारे के सारे सैंक्शन 2021 में ही लगा दिए जाएँ, लेकिन जो बाकी के देश वो कह रहे हैं कि जिससे हमें भी नुकसान होगा, इससे बेहतर यह है कि आने वाले चार पाँच सालों में धीरे धीरे ये हर छः महीने में एक सैंक्शन, हर एक साल में एक सैंक्शन ऐसे लगाया जाए ताकि हमें भी नुकसान ना हो, हमारी अर्थव्यवस्थाएँ भी इसे अडेप्ट कर लेंगी। लेकिन अब करते हैं मुद्दे की बात, इससे सबसे ज्यादा फायदा किसे होगा? मैं कहूंगा भारत को। क्यों? क्योंकि देखिए, पश्चिमी देशों की कंपनियां जब चीन में व्यापार नहीं कर पाएंगी प्रतिबंधों के कारण और उनके देश उन्हें रोकेंगे, तो उन्हें तो मार्केट चाहिए, चीन जैसी मार्केट। लेकिन उनके पास सबसे बेस्ट ऑप्शन है भारत का। आने वाले समय में तो हमारी पॉपुलेशन चीन से भी बड़ी हो जाएगी, ऐसे में उनके पास एक अल्टरनेटिव रहेगा। इससे पश्चिमी देशों को सहूलियत ये मिलेगी कि मान लीजिए चीन पर सैंक्शन लगा दिया, उनकी कंपनियां कहेंगी जी हमें नुकसान होगा, तो पश्चिमी देश ये कह सकते हैं कि जी भारत भी इतनी बड़ी मार्केट है, आप वहाँ बिजनेस कर लो, आपकी भरपाई वहाँ होगी। तो पश्चिमी देशों को भी फायदा है, भारत की इकोनॉमिक ग्रोथ बढ़ेगी बहुत तेजी से, भारत का जो मिडिल क्लास है वो भी बहुत रफ्तार से आगे बढ़ेगा। और इसके अलावा जो पश्चिमी देशों का इन्वेस्टमेंट जो हर साल ट्रिलियनों डॉलर भेजे जाते हैं चीनी कंपनियों में, वो भारत आएगा। क्योंकि जब चीन में इन्वेस्टमेंट करना पश्चिमी देश मुश्किल कर देंगे तो जो पश्चिमी देशों के इन्वेस्टर हैं ये तो कहीं ना कहीं का रुख करेंगे। तो ऐसे में भारत एक इमर्जिंग मार्केट है, यहाँ इन्हें फायदा भी होगा, तो भारत में इन्वेस्टमेंट भी ट्रिलियन डॉलर के हिसाब से आएगा। बस भारत को एक चीज़ का बहुत ही खास ध्यान रखना है, वो ये कि जब पश्चिमी देशों की कंपनियां चीन से उठकर भारत में बिजनेस करने आएंगी तो भारत इन्हें ये कहे कि जी आप खुलकर अपना सामान बेचिए, खूब बिजनेस कीजिए, बस इस चीज़ का ध्यान रखिए जो चीज़ आप भारत में बेच रहे हैं वो भारत में बनी हुई हो, आपकी फैक्ट्रियां भारत में लगी होनी चाहिए। वरना क्या हो सकता है कि ये फैक्ट्रियां लगा देंगे वियतनाम जैसे देश में, इंडोनेशिया में, ब्राज़ील में, सामान फिर यहाँ पर इंपोर्ट करेंगी, यहाँ से पैसा तो खूब कमाएंगी लेकिन भारत में नौकरियां उत्पन्न नहीं हो पाएंगी। ऐसे में भारत को अगर अपना मिडिल क्लास मजबूत करना है तो इन विदेशी कंपनियों के कारखाने और जो फैक्ट्रियां हैं ये भारत में लगनी चाहिए। इस चीज़ का भारत बहुत ही ज़्यादा केयरफुल रहे, क्योंकि बाकी सारा काम तो खुद पश्चिमी देश और चीन आपस में लड़कर भारत के लिए कर ही देंगे। हालांकि आपका इस पर क्या मानना है कमेंट करके जरूर बताएगा। साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you for watching video.